Hello friends, welcome to my YouTube channel AV Academy. दोस्तों मैं हूं श्वेता और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel AV Academy के साथ। दोस्तों आज का क्लास हमारा geography का होगा और geography के अंतर्गत आज हम लोग indian geography को देखेंगे। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है, आप लोग क्लास को अंत तक देखिए, आपका बहुत सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। और जो मैं वीडियो आपको प्रोवाइड करवा रही हूँ क्लास के थ्रू, जो भी वन लाइनर है यह आपके NCERT पर आधारित है। तो हर एक एग्जामिनेशन के लिए जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए, इससे आप लोगों को बेनिफिट होगा। इसके पहले मैं एक और क्लास indian geography का करवाई हूँ, जिसमें सामान्य परिचय में आ, क्या कहते हैं, भारत के नक्शा पे मैं सामान्य परिचय को बताई हूँ, मैप के थ्रू मैं बताई हूँ। तो जो लोगों ने जो जिन लोगों ने पिछले क्लास को नहीं किया है उनके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को डाल दूँगी, वहाँ से जा कर के आप क्लास को कर लीजिए, आपको हेल्प मिलेगा। तो चलिए आज के क्लास को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं भारतीय मानक समय रेखा। भारतीय मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा एक दूसरे को कहाँ काटती है? तो भारत क्वेश्चन पूछेगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हर एक पॉइंट इसका, हर एक पॉइंट से क्वेश्चन बनता है, तो कोई ध्यान से पॉइंट्स को देखिएगा। भारतीय मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा एक दूसरे को कहाँ काटती है? तो छत्तीसगढ़ में, एक दूसरे को छत्तीसगढ़ में काटती है। एक दूसरे को कहाँ काट रही है? तो छत्तीसगढ़ में काटती है, ध्यान रखिएगा। आगे है, भारत की मुख्य भूमि की तटीय लंबाई कितनी है? भारत की मुख्य भूमि की तटीय लंबाई कितनी है? तो इकसठ सौ किलोमीटर है। भारत की मुख्य भूमि की तटीय लंबाई कितनी है? तो तटीय लंबाई की बात कर रहा है, तो भारत की मुख्य भूमि का तटीय लंबाई जो जो इकसठ सौ किलोमीटर है, इकसठ सौ किलोमीटर है। वहीं यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनेगा कि भारत की मुख्य भूमि की तटीय लंबाई कितनी है? तो इकसठ सौ किलोमीटर है। चलिए इससे क्वेश्चन दूसरा जो बनेगा वो ये है कि भारत के तटीय राज्य टोटल कितने हैं? तो भारत के तटीय राज्य टोटल जो है जो नौ तटीय राज्य है जो तट पे आधारित है। भारत के तटीय सीमा से सटा हुआ राज्य जो है जिसकी संख्या नौ है, याद रखिएगा ये लोग आप लोग इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। म्यांमार की सर्वाधिक सीमा किस भारतीय राज्य को स्पर्श करती है? म्यांमार की सर्वाधिक सीमा किस भारतीय राज्य को स्पर्श करती है? तो अरुणाचल प्रदेश को जो है जो म्यांमार की सर्वाधिक सीमा जो है जो स्पर्श कर रही है। वही जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो देखिए जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान जो जो दूसरा है, यह 2011 के सेंसस के आधार पे। हालांकि अभी <clears throat> अभी भारत जो है जो पहले स्थान पे आ गया है, लेकिन अभी हम नया डेटा, जो नया सेंसस है उसके आधार पे देखा जाए तो, लेकिन अभी नया सेंसस जारी नहीं हुआ है, इसीलिए अभी हम दूसरे स्थान पे भारत को देख रहे हैं जनसंख्या के दृष्टिकोण से। वहीं कल के वीडियो में मैं बताई थी कि क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग भारत का कौन सा स्थान है, तो क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग भारत का जो विश्व में स्थान है वह सातवां स्थान है और जनसंख्या के अकॉर्डिंग 2011 के सेंसस के थ्रू दूसरा स्थान है भारत का। ध्यान रखिएगा आप लोग। <clears throat> तो चलिए आगे देखते हैं हम लोग। असम की सीमा कुल कितने राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों को स्पर्श करती है? तो असम की सीमा जो है, जो कल कुल कितने राज्यों को स्पर्श करती है, तो सात राज्यों को स्पर्श करती है। असम की सीमा टोटल कितने राज्यों को स्पर्श कर रही है, तो सात राज्यों को। रॉस द्वीप, नील द्वीप और हैवलॉक द्वीप का परिवर्तित नाम क्या है? जो इन तीनों द्वीप है, रॉस द्वीप, नील द्वीप और हैवलॉक द्वीप का नाम परिवर्तन करके नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, शहीद द्वीप एवं स्वराज द्वीप रख दिया गया है। <clears throat> भारत की जल संधि द्वारा श्रीलंका से पृथक हो, मतलब पृथक होता है, यानी कि भारत किस जल संधि के द्वारा श्रीलंका से अलग हो रहा है? तो पाक जल डमरू मध्य से भारत जो है जो श्रीलंका से अलग हो रहा है। क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे भी पूछ सकता है कि जो है जो पाक जल डमरू मध्य जो है जो भारत को किन राज्यों से, कौन से राज्य है जिसके द्वारा अलग कर रहा है, कौन सा देश है जिससे अलग कर रहा है? तो यहाँ पे ऑप्शन में भारत श्रीलंका दे सकता है, भारत पाकिस्तान दे सकता है, भारत नेपाल दे सकता है, भारत भूटान दे सकता है। तो ऐसे करके ऑप्शन होगा। तो यहाँ पे और सारे ऑप्शन में कंफ्यूजन नहीं होगा, लेकिन हो सके तो भारत पाक जल डमरू मध्य की बात कर रही है तो यहाँ पे लोग कंफ्यूज कर जाते हैं, भारत पाकिस्तान को लगा देते हैं। तो ऐसी गलती नहीं करनी है, क्योंकि पाक जल डमरू मध्य जो है जो भारत और श्रीलंका को अलग कर रहा है, पृथक कर रहा है, एक दूसरे से अलग कर रहा है। तो ध्यान रखिएगा आप लोग, पाक जल डमरू मध्य जो है जो भारत एवं श्रीलंका से पृथक कर रहा है। जल संधि जो है जो भारत भारत को श्रीलंका से पृथक कर रहा है। आगे, भारत का कौन सा राज्य जो है जो तीन ओर से बांग्लादेश की सीमा से घिरा हुआ है? भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो तीन ओर से बांग्लादेश की सीमा से घिरा हुआ है? तो त्रिपुरा है जो तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारतीय ऐसी कौन सी राज्य है जो तीन ओर से, तीन ओर से बांग्लादेश से घिर, बांग्लादेश की सीमा से घिरा हुआ है, तीन ओर की बात कर रहा है, तो ध्यान रखने के लिए त्रिपुरा, त्रिपुरा और तीन ओर से जो घिर रहा है तो कौन सा राज्य होगा जो बांग्लादेश की तीन सीमा से घिर रहा है, तीन ओर की सीमा से, तो त्रिपुरा, तीन से त्रिपुरा आप लोग याद रख सकते हैं। तो ऐसे करके आप लोग आसान कर सकते हैं किसी भी चीज़ को याद करने के तरीका को। तो चलिए आगे देखते हैं हम लोग।
भारत के महत्वपूर्ण चैनल को देखते हैं। नौ डिग्री चैनल की बात की जाए तो आ, क्या कहते हैं लक्षद्वीप एवं मिनिकाना मिनी काय द्वीप के मध्य है। नौ डिग्री चैनल जो है जो लक्षद्वीप एवं मिनिकाय द्वीप के मध्य है। वहीं पे आठ डिग्री चैनल की बात की जाए तो मालद्वीप एवं मिनिकाय द्वीप के मध्य है, मिनिकाय द्वीप के मध्य है। अगर नौ डिग्री चैनल की बात की जाए तो लक्षद्वीप और मिनिकाय द्वीप के मध्य है और आठ डिग्री चैनल की बात की जाए तो मालद्वीप एवं मिनिकाय द्वीप के मध्य है। तो इसमें लक्षद्वीप और मालद्वीप का ध्यान रखना है। नौ डिग्री चैनल यानी कि लक्षद्वीप और मिनिकाय द्वीप के मध्य और आठ डिग्री चैनल की बात की जाए तो मालदीव एवं मिनिकाय द्वीप के मध्य है। ग्रेट या महान चैनल जो है जो सुमात्रा और इंडोनेशिया और निकोबार के मध्य है। <clears throat> पाक स्ट्रेट जलडमरू मध्य भारत और श्रीलंका के मध्य है। माहिम क्रिक निवेश एक पतली सी निवेशिका जो मुंबई में। कच्छ की खाड़ी पश्चिमी गुजरात, कच्छ की खाड़ी पश्चिमी गुजरात, खंबात की खाड़ी पूर्वी गुजरात, नर्मदा और ताप्ती का मुहाना जो है। लक्षद्वीप सागर, लक्षद्वीप सागर जो है जो लक्षद्वीप और मालाबार तट के मध्य है। लक्षद्वीप सागर लक्षद्वीप एवं मालाबार तट के मध्य है। मन्नार की खाड़ी दक्षिण पश्चिम तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य है। दक्षिण पश्चिम तमिलनाडु एवं श्रीलंका के मध्य है। मन्नार की खाड़ी आएगा तो दक्षिण पश्चिम तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य, यानी कि अभी अब क्या कहते हैं भारत और श्रीलंका को अलग कर रही है, इसके बीच है मन्नार की खाड़ी। कोको स्ट्रेट जलडमरू मध्य जो है जो कोको द्वीप म्यांमार और उत्तरी अंडमान के मध्य है। आगे देखते डंकन पास दक्षिणी अंडमान और लघु अंडमान के मध्य है। डक्कन पास जो है जो किन के बीच गुजर रही है तो दक्षिणी अंडमान एवं लघु अंडमान के मध्य है। दस डिग्री चैनल की बात की जाए तो अंडमान और निकोबार के मध्य है, अंडमान और निकोबार के मध्य है। अब चलिए आगे देखते हैं हम लोग। <clears throat> आगे देखते हैं विभिन्न देशों के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा। भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई एवं संबंध राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश, यानी कि देखेंगे कि अलग अलग देशों के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है और संबंध एवं मतलब जो संबंध है किस राज्य और किस केंद्र शासित प्रदेश से उसका संबंध है, इसको देखेंगे। तो पहला है बांग्लादेश, जिसकी लंबाई जो है जो चार हजार छियानवे है, यानी कि बांग्लादेश की लंबाई जो जो भारतीय सीमा से जो सटा हुआ है, जो टोटल लंबाई जो है जो चार हज़ार छियानवे है। बांग्लादेश की लंबाई जो जो चार हज़ार छियानवे है। वहीं पे बता दूं कि सबसे अधिक जो भारतीय सीमा रेखा को जो स्पर्श करती है किसी देश की सीमा रेखा, तो यह बांग्लादेश की ही सीमा रेखा है, क्योंकि देखिए यहाँ पे साफ साफ दिखाई दे रहा है चार हज़ार छियानवे और देशों की इनसे कम है। तो बांग्लादेश एक ऐसा देश है जिसकी सीमा जो है, सीमा रेखा जो है जो भारत की सीमा रेखा को सब सर्वाधिक सबसे ज़्यादा स्पर्श करती है। टोटल लंबाई जो है इसकी जो चार हज़ार छियानवे है। वही जो सीमा रेखा है जो रेड क्लिफ रेखा है, <coughs> रेड क्लिफ रेखा है जो भी क्या कहते हैं भारत और बांग्लादेश के बीच की जो सीमा रेखा है जिसका क्या नाम है, तो रेड क्लिफ रेखा है, रेड क्लिफ रेखा है। <clears throat> अब हम लोग देखते हैं कि किन राज्यों से कितने राज्य को स्पर्श कर रही है सीमा रेखा से संबंध भारतीय राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश एवं उनकी संख्या टोटल कितनी है सो देख रहे हैं। तो बांग्लादेश जिसकी लंबाई जो है जो चार हज़ार छियानवे है जो स्पर्श कर रही है, बांग्लादेश की सीमा रेखा जो भारतीय सीमा रेखा को स्पर्श कर रही है चार हज़ार छियानवे, और सीमा रेखा का नाम रेड क्लिफ रेखा है। वहीं पे पांच राज्यों को स्पर्श करती है बांग्लादेश की जो सीमा रेखा जो पांच राज्यों राज्यों को स्पर्श कर रही है, वो पांच राज्य कौन कौन है? पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और असम है। <clears throat> आगे चाइना को देखते हैं तो चीन जो है जो दूसरे स्थान पे है, इसकी लंबाई जो है जो भारत को स्पर्श करती है चौंतीस सौ अट्ठासी। चीन की जो लंबाई है जो चौंतीस सौ अट्ठासी है, और यह जो रेखा है जो इन दोनों के बीच है भारत और चीन के बीच, तो मैकमोहन रेखा जो है जो भारत और चीन के बीच है। भारत और चीन के बीच जो रेखा गुजरती है उसका नाम मैकमोहन रेखा है। ध्यान रखिएगा, मैकमोहन रेखा जो भारत और चीन के बीच से है, इसकी टोटल लंबाई चौंतीस सौ अट्ठासी है जो भारतीय राज्य भारतीय देश को स्पर्श करती है। पांच राज्य है टोटल जो ची, चीन को स्पर्श करती है। पांच राज्य जो है जो है लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, <clears throat> उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। अब आते हैं तीसरा देश जो भारतीय सीमा भारतीय सीमा को <clears throat> स्पर्श कर रही है। भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई देखते हैं तो पाकिस्तान के थ्रू कितना स्पर्श कर रही है, तो तैंतीस सौ तेईस है। <clears throat> तैंतीस सौ तेईस है जो भारतीय सीमा पाकिस्तान जो है जो भारत की सीमा से जो स्पर्श करती है वह सीमा, उसकी लंबाई टोटल तैंतीस सौ तेईस है। और यह जो रेखा है जो रेड क्लिफ रेखा है, रेड क्लिफ रेखा जो भारत और पाकिस्तान के बीच जो रेखा खींची गई है वह रेड क्लिफ रेखा है, जिसकी टोटल लंबाई जो देखी जाए, सॉरी टोटल लंबाई तैंतीस सौ तेईस है। वह यह वहीं पर यह कितने राज्यों से गुजर रही है, तो पांच राज्यों से गुजर रही है। उन राज्यों का नाम ध्यान रखना है तो गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख।
तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है और जो रेखा है इससे डायरेक्ट क्वेश्चन रहता है, जैसे कि दे देगा कि रेड क्लिफ रेखा कौन कौन देशों से गुजरती है, भारत बांग्लादेश के बीच, भारत चीन के बीच, भारत पाकिस्तान के बीच या फिर भारत अफगानिस्तान के बीच। तो इस तरीके से नाम रहता है, तो आपको ध्यान रखना होगा कि भारत रेड क्लिफ रेखा जो जो भारत और बांग्लादेश के बीच से क्रॉस करती है। तो इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा या फिर एक और क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे कि इसकी टोटल लंबाई कितनी है। तो ये दूसरा भी चार हज़ार छियानवे है, आपको ध्यान रखना है। सर्वाधिक लंबी रेखा तट रेखा है जो भारत की सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय रेखा है जो भारतीय रेखा को टच करती है, स्पर्श करती है। वही पांच राज्य है, तो राज्य का भी नाम ध्यान रखना होगा, पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, असम। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है कितने राज्यों को स्पर्श कर रही है, राज्य का नाम दे देगा जिसमें से एक राज्य का नाम नहीं देगा और आपका क्वेश्चन बन जाएगा कि इनमें से कौन सा राज्य है जो मतलब बांग्लादेश और भारत क्या कहते हैं, भारत की कौन सा राज्य जो बांग्लादेश को स्पर्श नहीं करती है। तो ऑप्शंस में एक राज्य जो है जो अलग दे देगा, जैसे कि पश्चिम बंगाल, मेघालय और एक गुजरात दे देगा और मिजोरम दे देगा। तो आपको पता हो, ध्यान होगा कि बांग्लादेश से कौन कौन सा राज्य क्या करती है, स्पर्श करती है, तभी आप सही लगाएंगे, फिर तो सही जवाब आप लगा सकते हैं। तो ध्यान रखना आपके लिए ये भी इम्पोर्टेंट है कि पांच देश जो राज्य जो है जैसे पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और असम जो है जो बांग्लादेश को स्पर्श करती है, तो पांच राज्यों का नाम याद होगा। इसी तरीके से जितने भी राज्य हैं सबका नाम अलग अलग, जैसे कि अलग अलग <clears throat> देश अलग अलग राज्यों को स्पर्श कर रही है, तो सबका नाम आपको ध्यान में होना चाहिए। तो हम लोग रेड क्लिफ रेखा को देख रहे थे, रेड क्लिफ रेखा को जान गए कि पांच राज्यों को गुजरती है। अब आगे हम लोग देखते हैं नेपाल। नेपाल जिसकी टोटल लंबाई सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर है, जो भारतीय रेखा को स्पर्श करती है। <clears throat> आगे देखते हैं टोटल यह पांच टोटल जो है जो पांच राज्यों को स्पर्श करती है भी, जिसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और उत्तराखंड है। उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और उत्तराखंड है, पांच राज्यों को स्पर्श करती है। म्यांमार टोटल लंबाई इसकी जो है जो स्पर्श करने की लंबाई जो है जो सोलह सौ तैंतालीस है, यह चार राज्यों को स्पर्श करती है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम एवं मणिपुर। वहीं भूटान जो जो छः सौ निन्यानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है, यह चार राज्यों को स्पर्श करती है, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम। अफगानिस्तान एक सौ छः, इसकी टोटल लंबाई एक सौ छः किलोमीटर है। यह डुरंड रेखा <clears throat> से भारत और पाक सॉरी भारत और अफगानिस्तान के बीच जो रेखा खींची गई उसका नाम डुरंड रेखा है। यह मात्र एक राज्य के से क्रॉस करती है, जिस स्पर्श करती है, सॉरी स्पर्श कर रही, क्रॉस नहीं कर रही, एक राज्य से स्पर्श कर रही जिसका नाम लद्दाख है। तो ध्यान यहाँ पे रखना है कि बांग्लादेश जो जो सर्वाधिक <clears throat> मतलब लंबी रेखा को स्पर्श करती है जिसकी लंबाई चार हजार छियानवे किलोमीटर है। वहीं अफगानिस्तान जो जो सबसे कम लंबाई है इसकी जो स्पर्श करती है भारतीय राज्यों को, तो 106 किलोमीटर है। वहीं यहाँ पे एकमात्र राज्य जिसको स्पर्श कर रही है तो लद्दाख है और भारत और अफगानिस्तान के बीच जो रेखा खींची गई उसका नाम डुरंड रेखा है। तो इस तरीके से आप लोगों को ध्यान होगा ये चीज़ और ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। आगे देखते हैं हम लोग मैकमोहन रेखा के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। मैकमोहन रेखा भारत के भारत के शासन के दौरान भारत व चीन के मध्य उत्तर पूर्व में यह सीमा रेखा 27 अप्रैल 1914 को निर्धारित की गई थी। कब निर्धारित की गई थी मैकमोहन रेखा? तो आ, क्या कहते हैं 27 अप्रैल 1914 को। यह भारत और चीन के बीच है खींची गई रेखा है जिसे मैकमोहन रेखा कहा गया। इसका नाम सर हेनरी मैकमोहन के नाम पर रखा गया। इसका नाम सर हेनरी मैकमोहन के नाम पर रखा गया। और वर्ष 1914 में हुए शिमला समझौते में इसे दोनों देशों ने सीमा रेखा के रूप में स्वीकार किया। शिमला समझौता में 1914 के शिमला समझौता में दोनों देश ने सीमा रेखा के रूप में स्वीकार किया, भारत और चीन। आगे हम लोग देख देते हैं रेडक्लिफ रेखा के बारे में। विभाजन के पश्चात 17 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत व पाकिस्तान के मध्य निर्धारित की गई सीमा रेखा रेडक्लिफ रेखा के नाम से जानी जाती है। इस रेखा का निर्धारण बॉर्डर कमीशन द्वारा किया गया था। इस कमीशन के अध्यक्ष सर सिरिल, सिरिल रेडक्लिफ थे। इन्हीं के नाम पर इस सीमा रेखा का नाम रेडक्लिफ रेखा रखा गया। तो भारत और पाकिस्तान के बीच क्रॉस करती रेडक्लिफ रेखा। अब देखते काराकोरम श्रेणी को उच्च एशिया की रीढ़ के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन पूछेगा यहाँ पे कि किस श्रेणी को उच्च एशिया की रीढ़ के नाम के से जाना जाता है? तो काराकोरम श्रेणी को, काराकोरम श्रेणी को उच्च एशिया के रीढ़ के नाम से जाना जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों ने NCERT की सार संग्रह को वन लाइनर को हम लोगों ने पढ़ा। तो आप लोगों को अच्छा लगा होगा क्लास। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वगैरह है जिसको मैं इस क्लास में और डिस्कस कर रही हूँ, आगे भी करूँगी। यानी कि सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के geography जितने भी दिए हैं सबको मैं आपको वन लाइनर्स के थ्रू समझाकर मैं कंप्लीट करवाऊंगी, ताकि आपका geography से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन छूटे नहीं और आप लोग अच्छे से आ, कर पाएँ, एग्जामिनेशन में अच्छा नंबर उठा सके। इसके साथ साथ मैं बिहार geography से रिलेटेड भी क्लास प्रोवाइड करवाई हूँ, आगे करवाऊंगी। अभी सात क्लास में प्रोवाइड करवा दी हूँ, वो भी बहुत ही अच्छा है। बिहार स्पेशल से जितने भी क्वेश्चन पूछेंगे वहाँ से आपके क्वेश्चन डायरेक्ट मिलेंगे और आपको आपके लिए अच्छा होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरा क्लास आप लोग के लिए बेनिफिट होगा। तो आप लोग मेरे क्लास को अच्छे से कीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट के थ्रू मुझे बताइए कि मेरा क्लास आपको कैसा लग रहा है, क्योंकि आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है और उस मोटिवेशन के थ्रू हम और ज़्यादा अच्छा मेहनत करने की कोशिश करेंगे और आपके लिए अच्छे से और मतलब अच्छी वीडियो आप लोगों को मैं प्रोवाइड करवाऊंगी, कंटिन्यूअस वीडियो मैं प्रोवाइड करवाते रहूँगी। तो अगर दोस्तों अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल AV Academy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें और इसी के साथ आप इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि आगे और लोगों को भी बेनिफिट मिले और लोग आराम से NCERT के जितने भी इम्पोर्टेंस पॉइंट है इसको ध्यान में रख सके। क्योंकि बुक पढ़ना लोगों को थोड़ा सा आसकत लगता है, तो इसके लिए आप इसके थ्रू भी आप अच्छे से क्लास कर सकते हैं। हालांकि आप बुक पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा, आप बुक भी पढ़िए साथ साथ वीडियो को भी देखिए तो कॉन्सेप्ट सारा क्लियर होता चला जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे क्लास से आपको बेनिफिट मिल रहा होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी इसका फ़ायदा हो सके। Thanks for watching my video.